हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे इजी electric gyan यूट्यूब में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम motor ka canection kaise करेंगे। कॉइल तो पहले से हम बांध चुके हैं, स्लॉट में लगा लिए हैं। जितने सारे यहाँ पर कनेक्शन निकला हुआ है इसका कनेक्शन कैसे करना है। यहाँ थर्मोस्टेट ऑटोकॉट भी रखे हैं, कुछ स्लीविंग काट कर रखे हैं, यहाँ पेपर भी रखे हैं और यहाँ पर बहुत सारे चीज़ रखे हैं। यहाँ पर धागा भी रखे हैं इस कॉइल को बांधने के लिए। देख रहे हैं यहाँ पर इस तरह का ये धागा भी है, इस धागे से भी बांधेंगे। कैसे बांधेंगे, कैसे इसका कनेक्शन करेंगे, आज की वीडियो में केवल यही बताने वाले हैं। इधर नहीं करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर देख रहे हैं इस साइड में नहीं करेंगे, जिधर कनेक्शन निकला हुआ है सबसे पहले हम जिधर कनेक्शन निकला हुआ है उधर ही कनेक्शन करेंगे। पहले सारे के सारे कनेक्शन को पहले समझ लेते हैं। यहाँ पर रनिंग के लिए दो वायर निकला हुआ है, देख रहे हैं यहाँ पर दो वायर है और ये बीच वाला वायर है जो कि दो दो चार या दो एक्स्ट्रा वायर है जो ज्वाइंट किया हुआ था। तो यहाँ पर छः वायर है, ये मालूम चल जाएगा पतला वायर से एक स्टार्टिंग के लिए है और इधर भी रनिंग के लिए चार कनेक्शन है, यानी कि दो ज्वाइंट किया हुआ था उसका है दस टर्निंग जो लगा था और दो कनेक्शन लगा था। सबसे पहले हम क्या करेंगे, बीच वाला जितने कनेक्शन है अलग कर लेंगे। यहाँ पर ज्वाइंट इसमें भी है, बीच वाला कनेक्शन में भी इसको पहले हम छील कर इसको जो ऊपर में पॉलिश रहता है पॉलिश को हटाकर और उसका कनेक्शन पहले हम कर लेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम समझेंगे कि इसका कनेक्शन कैसे करना है। तो दोस्तों सबसे पहले बीच वाला जितने सारे वायर है वायर को सीधी कर लेना है और रनिंग स्टार्टिंग के दोनों बीचों बीच पेपर को पहले लगा लेंगे। ये पेपर को दो भाग में इस तरह से मोड़ लेंगे, सात नंबर का ये पेपर है और इस तरह से मोड़ के कॉइल के बीचों बीच रनिंग स्टार्टिंग जो कॉइल लगाए हैं स्लॉट में दोनों को बीचों बीच करना है। ध्यान देना है कि दोनों कॉइल वापस में कहीं से शॉर्ट ना हो, सटे ना, तो दोनों को बीचों बीच में हम इस पेपर को लगा लेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम पेपर को लगा लेते हैं, उसका बाद में हम इसका कनेक्शन करेंगे, समझेंगे कनेक्शन कैसे करें। तो दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप मेरे इस चैनल पर पहली बार है, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो कृपया कर मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल घंटी प्रेस करना ना भूलें। तो यहाँ पर दोस्तों पेपर को काट लिए हैं और यहाँ पर इस तरह से हम सारे कॉइल को अच्छी तरह से समेट लेंगे दोनों साइड में और उसके बाद में हम कनेक्शन को समझेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हो गया और यहाँ पर जोड़ जोड़ है और इसमें भी स्टार्टिंग में भी जोड़ है। तो दोनों जोड़ को पहले हम श्रेष पेपर से या किसी तरह से इस वायर के जो पॉलिश होता है, वायर के ऊपर जो पॉलिश लगा होता है, पॉलिश को हम साफ़ कर लेंगे, उसके बाद में इसका जम्फर कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर पॉलिश को साफ़ कर दिए और दोनों वायर को वापस में ज्वाइंट कर देना है, इसलिए कि ज्वाइंट है, जोड़ है, बीच में वायर घटने के वजह से या बीच में वायर कट जाता है तो उसके लिए कहीं ना कहीं ज्वाइंट हो जाता है। तो यहाँ पर हम सोल्डिंग कर लेंगे अच्छी तरह से। सोल्डिंग करने के बाद में वायर के अनुसार वायर कितना मोटा है उसके अनुसार में हम इसमें स्लीविंग लगा लेंगे। इस तरह से स्लीविंग को अच्छी तरह से इसमें कॉइल के साथ साथ लगा लेंगे। उसके बाद में चलते हैं यहाँ पर रनिंग के लिए। रनिंग के लिए दो वायर निकला हुआ है तो इसको भी हम चलिए यहाँ पर श्रेष पेपर से या इस पत्ती से हम पॉलिश को साफ़ कर लेते हैं। चलिए दोनों वायर के पॉलिश को अच्छी तरह से साफ़ कर लेते हैं और दोनों वायर को अच्छी तरह से ज्वाइंट कर देंगे। इस पर भी हम सोल्डिंग से अच्छी तरह से सोल्डिंग कर देंगे। तो चलिए दोनों वायर को हम यहाँ से ज्वाइंट कर दिए। एक्स्ट्रा वायर जो बच्चा है इसको काट दिए हैं और इसको भी अच्छी तरह से सोल्डिंग कर देंगे। इसमें भी वायर के अनुसार स्लीविंग लगा लेंगे। तो दोस्तों चलते हैं स्टार्टिंग के कनेक्शन के लिए। तो यहाँ पर स्टार्टिंग के लिए चार वायर हो गया। स्टार्टिंग के लिए जो चार कॉयल था, दो दो कॉयल को सीरीज में है तो ये चार है। तो चलिए सबसे पहले हम रनिंग के लिए चलते हैं। तो सबसे पहले रनिंग के दो कनेक्शन इधर निकला हुआ है, तो एक कनेक्शन छोड़ देना है, एक इधर से छोड़ दे या एक इधर से। तो चलिए इसको कनेक्शन कैसे करना है, दो वायर है, मान के चलिए ये वायर है तो इसको ज्वाइन करेंगे तो दूसरे कॉयल में लास्ट में ज्वाइन करना है, और यदि फर्स्ट वाला करते हैं तो इधर दूसरे कॉयल को फर्स्ट में करना है। तो यहाँ पर इस तरह से चलिए इसमें हम स्लीविंग लगा लेते हैं और इसको हम कनेक्शन के लिए निकालेंगे। चलिए हम सबसे पहले इसमें एक नंबर के स्लीविंग लगा लेते हैं। यदि आप तो दोस्तों ये वाला जो है स्टार्टिंग के लिए जो स्लीविंग नहीं नहीं लगाए हैं, जो स्लीविंग लगाए हैं सबसे बड़ा वाला कॉयल का है। यदि ये वाला छोटा वाला ज्वाइन करते हैं इसमें जोड़ेंगे, और बड़ा वाला यदि ज्वाइन करते हैं तो इसमें जोड़ना है सबसे बड़ा वाला कॉयल में। तो यहाँ चलिए सबसे बड़ा वाला कॉयल में हम एक स्लीविंग लगा लिए हैं एक नंबर का, और जो छोटा वाला कॉयल से स्टार्ट किए थे तो दूसरे कॉयल के छोटा वाला में कनेक्शन करना है। तो यहाँ पर साइज ले हम वायर को काट लेंगे, उसके बाद में दोनों वायर को छील देना है। सिर्फ पेपर से या पत्ती से किसी भी तरह से आपको यहाँ छील देना है। और दोनों वायर को ज्वाइंट करने से पहले इसमें हम साइज के अनुसार स्लीविंग लगा लेंगे। तो यहाँ पर चलिए हम छोटा सा स्लीविंग काट कर और वायर में लगा लेते हैं। उसके बाद में दोनों वायर को आपस में ज्वाइंट कर लेंगे। तो यहाँ चलिए हम इसमें स्लीविंग लगा दिए और दोनों वायर को यहाँ पर ज्वाइंट कर देना है।
तो दोस्तों ये जो रनिंग के लिए वायर है तो मोटा है, इसलिए हम इसमें सोल्डिंग भी कर सकते हैं या तो बिना शोल्डर से, बिना शोल्डर के ही आप इसमें स्लीविंग लगा सकते हैं। तो चलिए इसमें बिना शोल्डर के ही हम इसमें स्लीविंग लगा दिए। अब यहाँ पर देख रहे हैं एक निकला हुआ है, एक ये निकला हुआ है, यानी कि रनिंग के लिए जो कनेक्ट कॉयल है उसको सीरीज में बना दिए हैं। तो चलिए इसमें हम पहले स्लीविंग लगा लेते हैं। यहाँ पर कनेक्शन निकलना है जो होल दिया है, तो अपने अनुसार साइज के अनुसार इसमें हम स्लीविंग लगा लेते हैं। तो चलिए हम इसमें एक नंबर का स्लीविंग लगा लिए, अच्छी तरह से बाहर निकल जाएगा। उसमें चलते हैं अब यहाँ स्टार्टिंग के कनेक्शन करेंगे। तो सेम इसी तरह से जिसमें जिस तरह से इसमें हम इधर छोड़े थे उसी तरह से इसमें भी हम यहाँ बड़ा वाला कॉयल को छोड़ेंगे। मान के चलिए स्टार्टिंग का कॉयल दो हो गया, तो इधर भी स्टार्टिंग का दो कॉयल हो गया, तो इधर इसको हम छोड़ देते हैं। जैसे पहले वाला में छोड़े थे सेम उसी तरह से इसमें भी छोड़ देंगे। तो इसमें छोड़ने के लिए हम एक नंबर का स्लीविंग साइज से लगा लेंगे, जो ताकि बाहर जो होल दिया है कनेक्शन करने के लिए जितना वायर लगेगा ओकरा उसके अनुसार में हम इसमें स्लीविंग लगा लेंगे। उसके बाद में इधर से और इधर, यानी कि छोटा वाला जो कॉयल है, इस छोटा वाला फर्स्ट वाला कॉयल में इधर दूसरे छोटा वाला कॉयल में ज्वाइंट कर देना है। तो यहाँ इसमें भी इस तरह से साइज ले हम वायर को काट देंगे और दोनों वायर को श्रेष पत्ता से या किसी तरह से इसको भी हम पॉलिश को साफ़ कर लेंगे। उसके बाद में सबसे पहले ज्वाइंट करने से पहले इसमें स्लीविंग लगा लेंगे। तो यहाँ चलिए इसमें हम स्लीविंग लगा दिए। दोनों वायर को अच्छी तरह से श्रेष पत्ता से इसको पॉलिश को साफ़ कर लेना है और दोनों वायर को आपस में इस तरह से ज्वाइंट कर देना है। तो चलिए दोनों वायर को हम ज्वाइंट कर दिए और यहाँ पर हम इसको सोल्डिंग कर देंगे। सोल्डिंग करने के बाद में स्लीविंग को ऊपर से हम इस तरह से चढ़ा लेंगे। चलिए इसको स्लीविंग को अच्छी तरह से इस पर ज्वाइंट पर चढ़ा लेते हैं। इसको अच्छी तरह से समेट दिए। तो दोस्तों देख रहे हैं दो स्टार्टिंग के लिए निकल गया और दो रनिंग के लिए। यहाँ पर दो स्टार्टिंग के लिए, दो रनिंग के लिए निकल गया। तो दोस्तों सबसे पहले रनिंग और स्टार्टिंग का जितने सारे लूप निकला हुआ है सारे कनेक्शन को हम श्रेष पत्ते से या किसी तरह से इसको पॉलिश को साफ़ कर लेंगे। कनेक्शन करने से पहले इसको हम बल्ब से, सीरीज बल्ब से या डीसी टेस्टर से हम इसको टेस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम रनिंग का यहाँ पर पॉइंट है, ठीक है बता रहा है। रनिंग स्टार्टिंग में नहीं बताना चाहिए और बॉडी में भी नहीं बताना चाहिए। देख रहे हैं यहाँ पर बता रहा है, इसमें बतला रहा है, यहाँ बॉडी में नहीं बताना चाहिए।
और उसी तरह से स्टार्टिंग को भी चेक कर लेंगे। स्टार्टिंग वाला रन, रनिंग में नहीं बताना चाहिए और बॉडी करंट नहीं बताना चाहिए। तो ये कनेक्शन जो है बिल्कुल सही हो गया है। और यहाँ पर थर्मोस्टेट जो ऑटो कट हम इसमें लगाएंगे कॉयल को, यदि कॉयल ज़्यादा हीट होगा, क्षमता से ज़्यादा हीट होगा तो थर्मोस्टेट जो लगाएंगे तो मोटर का सप्लाई ऑटोमेटिक यहाँ से काट देगा। इसके लिए यहाँ पर एक वायर निकले निकाले हैं, इसको अलग-अलग कट नहीं किए हैं। तो यहाँ इसमें भी हम साइज ले स्लीविंग लगा लेंगे और दोनों वायर को अच्छी तरह से श्रेष पत्ता से साफ करके और थर्मोस्टेट जो ऑटो कट यहाँ पर लगा रहे हैं दोनों पर हम इस तरह से सोल्डिंग कर लेंगे ज्वाइंट करके। तो चलिए दोनों वायर पर इस तरह से हम ज्वाइंट कर लेते हैं और इस तरह से दोनों वायर पर हम अच्छी तरह से पेस्ट लगाकर और इसको सोल्डिंग कर लेते हैं। देख रहे हैं दोस्तों, इस तरह से सोल्डिंग कर लेना है। और उसके बाद में यहाँ जो ज्वाइंट है, ज्वाइंट के ऊपर से हम स्लीविंग को इस तरह से चढ़ा लेंगे। देख रहे हैं ऑटो कट Switch पर हम यहाँ पर स्लीविंग को चढ़ा दिए और इसमें एक छोटा सा पेपर का टुकड़ा लेंगे। तो यहाँ पर चलिए छोटा सा पेपर का टुकड़ा हम काट लेते हैं और यहाँ पर इस तरह से इसको मोड़ देना है। और इसको लगाना कहाँ है, ध्यान देना है। यहाँ पर जो रनिंग का और स्टार्टिंग का जो कॉयल है, ज़्यादातर रनिंग का कॉयल जलता है, यानी कि अंदर वाला जो सबसे पहले कॉयल लगा हुआ है वो वाला जलता है, ज़्यादा हीट होता है। तो रनिंग स्टार्टिंग के बीचों बीच लगाना है थर्मोस्टेट। जो थर्मोस्टेट लगा रहे हैं रनिंग स्टार्टिंग के बीचों बीच लगाना है। यदि आपका मोटर ज़्यादा क्षमता से ज़्यादा यदि हीट हो गया है, गर्म हो गया है, तो इस मोटर का सप्लाई ऑटोमेटिक कट जाएगा। और जैसे ही मोटर ठंडा होगा तो मोटर ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। तो चलिए हम स्टार्टिंग और रनिंग का छोटा वाला कॉयल से यदि कनेक्शन निकला है तो उसका अलग कनेक्शन कर देंगे, और यदि अब स्टार्टिंग रनिंग का बड़ा वाला कनेक्शन है तो उसको वापस में ज्वाइन करके इस तरह से हम यहाँ जो होल दिया है होल में बाहर निकाल देंगे। तो चलिए यहाँ पर रनिंग स्टार्टिंग के यहाँ पर दोनों वापस में इसको इस तरह से लपेट लिए हैं और यहाँ पर निकाल दिए, इसको भी यहाँ पर निकाल देंगे। तो चलिए यहाँ पर जो होल दिया है यहाँ पर हम इस तरह से निकाल दिए हैं। और उसके बाद में इसमें क्या करेंगे हम, चलिए यहाँ पर अच्छी तरह से निकाल दिए और ये हो गया ऑटो कोट का। तो ऑटो कोट का भी इसी में हम निकालेंगे। सबसे पहले हम तीन नंबर या चार नंबर का स्लीविंग ले लेंगे, जो एक एक नंबर का स्लीविंग लगाए है रनिंग स्टार्टिंग का जो कॉइल वापस में, तो दोनों कॉइल में इस तरह से लगा लेंगे। तो क्या होता है कि यहाँ पर जो होल दिया है, कनेक्शन निकला हुआ है, लूप निकला हुआ है, यहाँ पर कट कर दोनों वायर वापस में शॉर्ट हो जाता है, भ्रष्ट हो जाता है। इसके लिए यहाँ पर हम छोटा-छोटा जो टुकड़ा करके दोनों वायर में इस तरह से लगा लेते हैं, तो यहाँ पर कॉइल वापस में भ्रष्ट नहीं होगा, शॉर्ट नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पर इस तरह से निकाल दिए और ऑटो कोट का भी कनेक्शन यहीं से हम निकाल देंगे। तो चलिए यहाँ पर ऑटो कोट का भी कनेक्शन निकाल देते हैं। उसके बाद में इसको हम बांधेंगे, किस तरह से बांधना है। तो दोस्तों वीडियो तो ज़्यादा लंबी हो गया, इसलिए आप लोगों से थोड़ा क्षमा चाहता हूँ कि वीडियो को आप स्किप ना करें। वीडियो को आप यदि अंत तक देख लेते हैं तो इसका कनेक्शन कर लेंगे। तो यहाँ पर चलिए थर्मोस्टेट का ऑटो कोट का हो गया और यहाँ पर इस तरह से कनेक्शन है और सारे वायर को अच्छी तरह से समेट लेंगे और इस धागे से हम इसका कॉइल को बांधेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम इस तरह का साइज के अनुसार धागा काट लिए, ये सुआ बन गया। जो सुई धागा होता है इस तरह का बना लेना है और हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे जहाँ पर ज़्यादा कनेक्शन निकला हुआ है। तो चलिए इधर से ज़्यादा कनेक्शन निकला हुआ है तो इधर से ही हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर कोई भी एक स्लॉट में लगा लेना है, स्लॉट में नहीं, यानी कि कॉइल जो है रनिंग स्टार्टिंग, रनिंग स्टार्टिंग दोनों कॉइल के नीचे जहाँ होल है वहाँ पर इस तरह से लगा देना है और दोनों कॉइल को जितना हो सके उतना अच्छी तरह से इसको बांध लेंगे। पहले इसको दो राउंड बांध देना है यहाँ पर। और जो यहाँ पर सुआ बनाए हैं, यहाँ पर दो दो कॉइल, यानी कि एक दो, दो दो कॉइल छोड़ के अब पूरा का पूरा इसको बांधना है। तो यहाँ पर चलिए हम दो दो कॉइल छोड़कर और इसको अच्छी तरह से बांध लेते हैं। तो दोस्तों इसके बाद में और काम बाकी है इसमें। तो यहाँ पर सबसे पहले हम धागे से कॉइल को बांध लेते हैं अच्छी तरह से। तो चलिए इसको थोड़ा हम स्पीड कर देते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों बांधते समय एक चीज़ ध्यान देना है कि कॉइल को ध्यान देना है कि रनिंग स्टार्टिंग का जो कॉइल है कहीं से वापस में शॉर्ट नहीं होना चाहिए। जो जो पेपर रनिंग स्टार्टिंग के लिए लगाए हैं हम, इसलिए लगाए हैं कि रनिंग स्टार्टिंग का कॉइल वापस में शॉर्ट ना हो। और कॉइल को अच्छी तरह से नीचे की तरफ दबाते जाएंगे, उसके अनुसार बांधते जाएंगे।
तो दोस्तों जितने अच्छी तरह से हम इसको बांधेंगे, पूरा सकस बांधेंगे, उतना ही अच्छा होगा। तो चलिए यहाँ पर दोस्तों दो दो कॉयल को छोड़कर इस तरह से हम पूरा का पूरा कॉयल अच्छी तरह से बाँध लेंगे। उसके बाद में दूसरे साइड में इसी तरह से बांधना है। तो दोस्तों इस तरह से हम सारे कॉयल को बाँध लेंगे और यहाँ पर भी एक राउंड और लगा लेते हैं। चलिए यहाँ पर और इस तरह से दोनों धागे को आपस में इस तरह से हम बाँध देंगे। चलिए यहाँ पर इस तरह से हम बाँध लिए हैं और यहाँ पर कैंची ले इस धागे को काट लेते हैं। इधर का वाइंडिंग सही हो गया है और दूसरे साइड में भी हम बांधेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले जिस तरह से इधर बांधे हैं उसी तरह से सेम इधर भी बांधना है। इधर भी ध्यान देना है कि रनिंग और स्टार्टिंग, सबसे पहले यहाँ स्टार्टिंग वाला जो कॉयल है इस तरह से बीचों बीच रख लेंगे हम। और यहाँ पर पेपर का टुकड़ा हम काटे हैं, इसको दो भाग में मोड़ लेंगे और रनिंग स्टार्टिंग के बीचों बीच इस तरह से पेपर को हम लगाएंगे। चलिए यहाँ पर इस तरह से पेपर को लगाकर उस एक्स्ट्रा जो पेपर बच रहा है और उसको काट लेंगे और कॉयल को अच्छी तरह से बैठा लेना है। और ध्यान देना है कि रनिंग स्टार्टिंग कॉयल वापस में कहीं इधर से उधर तो नहीं हुआ है, ध्यान दे देना है। और कॉयल यदि बॉडी में सटा हुआ है तो बॉडी से इसको थोड़ा सा अंदर कर लेंगे। इस तरह से धागा साइज ले काट कर इसको भी हम उसी तरह से बांध लेंगे जिस तरह से जिधर कनेक्शन निकला हुआ था पलट कर उसी तरह से इधर भी हम बांध लेंगे। चलिए दोस्तों इधर भी बांध दिए हैं और यहाँ पर इस तरह से इसको भी बांधना है। और बांधने के बाद और क्या करना है हम थोड़ा बताते हैं इसी वीडियो में। तो यहाँ पर धागा को काट लेते हैं और दोस्तों इसको क्या करना है, जितने सारे कॉयल हम बांधे हैं, जो अंदर में लोहे का ये स्लोट देख रहे हैं, जो घाट देख रहे हैं, यहाँ इससे अंदर कॉयल अंदर होना चाहिए। यहाँ इस तरह का कॉयल को अंदर कर देंगे हम और दूसरे साइड में भी उसी तरह से लकड़ी का हथौड़े से या पेचकस ले, जो पेच पेचकस का हूथा होता है उसके मदद से सारे के सारे कॉयल को अंदर कर लेंगे। इस तरह का देख रहे हैं यहाँ पर पेचकस का हूथा है और यहाँ पर जो हथौड़ा लोहे का है इसके बदले में लकड़ी का हथौड़ा रहेगा। तो इसके मदद से क्या करेंगे, अंदर से ठोक कर बाहर कॉयल की तरफ, कॉयल पर हल्का हल्का ठोक कर आप कॉयल को थोड़ा बाहर कर लेंगे। तो यहाँ अभी काउंटर से थोड़ा नीचे करके इसको बता देते हैं हम, इसलिए कि तो दोस्तों इस मोटर को अकेले ही वाइंडिंग कर रहे हैं, अकेले ही वीडियो बना रहे हैं। तो इधर देख रहे हैं कॉयल दिख रहा है, इधर नहीं दिख रहा है, यानी कि बॉडी से अंदर है और इधर बॉडी से बाहर है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इधर इस तरह का जो पेचकस का होथा होता है, इस तरह से आप रख कर और हथौड़े के मदद से आप सारे के सारे कॉयल को अंदर की तरफ कर लेंगे, ताकि यहाँ इधर सारे के सारे कॉयल को अंदर कर लेना है और इधर भी कर लेना है। यदि इधर ज़मीन पर रखने के बाद में क्या होगा कि कॉयल में स्क्रैच आएगा, तो नीचे कपड़ा रख लेंगे हम या सूती का बोरा रख लेंगे। उसके बाद इधर भी कॉयल को मारकर अंदर की तरफ कर लेंगे, ताकि जो मोटर का ये रोटर होता है, यहाँ पर देख रहे हैं मोटर का रोटर है, मोटर का रोटर लगाते समय रोटर में कॉयल स्क्रैच ना हो, कहीं से कॉयल कटे ना, इसके वजह से कॉयल को थोड़ा अंदर कर देना है। तो चलिए चार सारे, सारे कॉयल को हम अंदर की तरफ कर देते हैं। तो यहाँ पर सारे कॉयल को हम अंदर कर दिए हैं, देख रहे हैं दोनों साइड में इसी तरह से कर दिए हैं। और इसमें हम बार्निश देंगे। यहाँ पर चलिए नया पैकेट हम खोले हैं, तो यहाँ पर कोना पर एक इस तरह से बार्निश चारों तरफ घुमा घुमा कर हम डाल लेंगे। पहले एक तरफ डालेंगे हम और कुछ समय के बाद दूसरे तरफ डालेंगे। चलिए सबसे पहले हम एक तरफ डाल लेते हैं, इधर भी डाल देंगे और अंदर जो स्लोट है, स्लोट के अंदर में भी हम बार्निश को डालेंगे कि अंदर तक चल जाए। कुछ समय के लिए इसको छोड़ देते हैं। तब तक क्या करेंगे हम, पेपर को पेचकस के मदद से, जो पेपर दिख रहा है कि बाहर स्लोट से जो लोहा है स्लोट से बाहर निकला हुआ है, उसको पेपर को अंदर कर लेंगे हम। तब तक जो बार्निश है, बार्निश अच्छी तरह से जहाँ तक जाना है वहाँ तक चल जाएगा। तो यहाँ पर इस तरह से इसको कर दिए। उसके बाद में पलट कर दूसरे साइड में भी बार्निश हम डाल लेंगे। चलिए दूसरे साइड में भी हम बार्निश अच्छी तरह से डाल लेते हैं और इसको धूप में एक दो घंटा छोड़ देंगे। तब तक इस बार्निश को हम इस तरह से मोड़कर यहाँ पर वायर से बांध लेते हैं और ये साल भर भी इस तरह से छोड़ देते हैं तो बार्निश सूखेगा नहीं और इसमें हवा नहीं लगना चाहिए, इसलिए इसको मोड़कर हम बांध कर अच्छी तरह से रख लेते हैं। और इस कॉयल को दो तीन घंटा के लिए हम धूप में रख देंगे या इसमें बल्ब लटका देंगे। इसको घुमाते रहना, एक जगह छोड़ देना नहीं है, इसलिए कि जो छोड़ देंगे तो बार्निश जो है एक जगह बह जाएगा। सबसे उसके बाद में क्या करेंगे, यहाँ पर देख रहे हैं जो पंखी का धूरा है, पंखी का धूरा जाम है, बैरिंग जाम है, इसको कैसे ठीक करना है, कैसे बैरिंग चेंज करना है, इसके लिए हम नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देंगे।
तो दोस्तों वीडियो ज़्यादा लंबी हो गया है, इसलिए हम अगला वीडियो में बताएंगे कि कनेक्शन कैसे किया जाता है मोटर का, उल्टा सीधा कैसे हम चेक करेंगे। तब तक चलते हैं दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।